दोस्तों, कल किरण pollard ने अपनी आतिशी पारी से सभी को अपना दीवाना बना लिया। स्टेडियम में बैठे लोग और साथ ही साथ अपने फैंस को। किरण pollard ने सभी का दिल जीता। उनकी पारी थी भी ऐसी। सत्तासी रन बनाए उन्होंने चौंतीस गेंदों पे आठ छक्के लगाकर और 218 रन का विशाल का लक्ष्य मुंबई इंडियंस को चेस करवा दिया, जो कि इतिहास में पहली बार हुआ है कि मुंबई ने 200 रन के ऊपर का लक्ष्य हासिल किया हो। ऐसे में मैदान में बैठी Rohit Sharma की पत्नी Ritika भी pollard की फ़ैन हुई और क्विंटन डिकॉक की वाइफ भी। जी हाँ दोस्तों, जब pollard के बैटिंग के छक्के देख रहे थे तो Ritika और क्विंटन डिकॉक की वाइफ दोनों ही काफ़ी खुश नजर आ रही थी। पहले दोनों उदास थी क्योंकि लगातार विकेट गिर गए थे, क्विंटन डिकॉक का भी और Rohit Sharma का भी, उसके बाद सूर्य कुमार यादव का। लेकिन जब pollard ने छक्के मारने शुरू किए तो दोस्तों यहाँ पे Ritika pollard के नारे लगाती हुई नजर आई और ऐसे ही बोलती रही दोस्तों, हिट हार्ड pollard. जी हाँ दोस्तों, pollard की बल्लेबाजी देखकर Ritika काफ़ी ज़्यादा खुश नजर आई और मुंबई इंडियंस की जीत में हमेशा Ritika काफ़ी खुश नजर आती है। अपनी टीम को सपोर्ट करने के लिए Ritika हमेशा मैदान पे उपलब्ध भी होती है और हमेशा वो रोहित की बल्लेबाजी को देखकर खुश होती है। लेकिन इस बार pollard के लंबे छक्के देखकर Ritika और क्विंटन डिकॉक की वाइफ दोनों काफ़ी ज़्यादा खुश नजर आई और मैदान में दोस्तों ये देखने का माहौल था। Rohit Sharma खुद भी काफ़ी खुश नजर आ रहे थे जब पॉली बैटिंग कर रहे थे। आखिर पॉली ने किया ही ऐसा जादू। द कैरेबियन पावर दिखाते हुए किरण pollard ने शानदार छक्के और चौके लगाए और चेन्नई सुपर किंग के सभी गेंदबाजों को नेस्तनाबूद कर दिया। साथ ही साथ धोनी की सभी चालाकियों को उन्होंने सिरे से नकार दिया। कैसी लगी आपको pollard की ज़बरदस्त पारी और यहाँ पे खिलाड़ियों की पत्नियों के रिएक्शन pollard पे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और सब्सक्राइब करें दोस्तों Khelo Khelo, ताकि आपको आने वाली हर खबर यहाँ मिल जाए सबसे पहले।